पेशे नया FarmTrack 45 Ultra Mac चार बाई चार का दम हर काम में नमबर वान इसका मतलब इस ट्रैक्टर में आगे के टायर में भी मिले पावर इस ट्रैक्टर में स्टाइलिंग की अगर बात करें तो हम प्रदान करते हैं सिंगल पीस बोनेट के साथ साती साथ जिसके अंदर FarmTrack की ब्रेंडिंग आगे से बहुत सुन्दर परिकेसे किया गया है दोस्तों इसके अंदर आपको जो इंजन प्राप्त होता है Avial Technology का तीन सिलेंडर वाला इंजन है 47 HP का दमदार इंजन इसमें आपको ज्यादा ताकत प्रदान होता है साती साथ इसकी मेंटेनेंस भी सबसे काम इस इंजन को थंडा रखने के लिए कुलिंग सिस्टम में हमने recovery bottle दिया जो कारो वाला कुलिंग सिस्टम जैसा चलेगा बार बार आपको पानी डालना या कूलन डालने की जरुद नहीं पड़ेगी बाहर से मेंटेन कर सकते हो साथ में इसमें हमने जो air filter दिया हुआ है ये dry type air filter है जिसमें special sensor भी उपलब्ध है तो driver को बार बार filter खोलने की नौबत नहीं आएगी वहाँ sensor देखेगा अगर वहाँ लाल बती जल रही है तब ही जाके इसको साफ करेगा नहीं तो इसको खोलने की जरुवत नहीं आती है इसमें आपको मिलेगा माइको बॉष का in-line pump इस pump को maintenance free रखने के लिए हमने दिया है water separator जो pump में पानी जाने से रुखता है और pump की life लंबी करता है साथी साथ आप देख सकते हो डीजल का जो filter है वो एक ही आता है क्योंकि ये एक filter चार filter का काम अकेला करता है इसमें जो अंदर filter जालियों वाले लगा है वो उन्दा quality का high technology का लगा हुआ है साथी साथ आप देख सकते हो projector type headlamp साइदा दिन हो या रात हो आप बेफिकर काम कर सकते है साथ में आगे से देखोगे तो इतना भारी बरकम हमने heavy company fitted weight दिया है करीब करीब 200 kg का पूरा भार हमने दिया है ताकि ये 4 wheel drive है और जब आप इसमें बड़े उपकरन चलाओगे तो पूरी tractor balance करने में मददकार होगा इसमें आपको tandem pump मिलता है power steering और hydraulics के pump एक ही shaft से चलते हैं और ये live hydraulic tractor चालो तो hydraulic चालो इसमें ergonomy या अराम की अगर बात करें तो देखें चड़ने उतरने के लिए 2 step दिये गये हैं तो बहुत ही कम tractor आपको मिलेंगे जहां पर 2 step से tractor में चटने की सुविदा मिलेगी support platform दिया गया है ये support platform driver के लिए या operator के लिए बहुत आराम दायक होगा 15 गंटे नहीं, 20 गंटे नहीं 24 गंटे में इस साथ में चलाओगे तो आप ठकोगे नहीं इसमें जो pedals ये गये हैं clutch pedal और brake pedal ये सारे ही suspended pedal है मतलब ये नीचे से नहीं आ रहे हैं ये उपर से लटकाए गये हैं इसको suspended technology कहा जाता है तो ये दबाने में बहुत ही आराम दायक रहेगा साथ में जो gear levers हमने दे गये हैं देखे जब ये gear lever में operate करूँगा तो मुझे जुकने की जरुवत नहीं है मतलब मेरी पूरी कमर सीधी रहेगी आप में लंबे समय तक ठकूँगा नहीं आराम को देखते हुए deluxe driver seat की सुविदा दी गई है साथ में वजन के हिसाब से cushioning adjust कर सकता हूँ आगे पीचे ऊपर नीचे मेरे जरुवत अनुसार इसकी setting में कर सकता हूँ इसमें आपको आई पीटियो लीवर भी प्राप्त होता है मतलब पीटियो लीवर ऑपरेट करने के लिए आपको जुकने की जरुवत नहीं पड़ेगी यह जो छोटा सा लीवर आप देख रहे हो इसको पीटियो ओन आफ लीवर बोलेंगे जब यह आगे की तरफ करोगे तो पीटियो चलते हुए रुख जाएगा और जब आप इसको पीचे की तरफ करोगे तो पीटियो चलना स्टार्ट हो जाएगा जैसे आप इसकी steering wheel भी देख लो बहुत ही सुन्दर आराम दायक three spoke का steering wheel है इसमें specially हमने easy steer का एक knob भी दिया गया है ताकि जब आप hydraulic lever की काम करो तो दूसरे हाथ से आप steering भी असानी से गुमा सको सुरक्षा को देखते हो है इस tractor के अंदर transport lock ये जो नॉब आप देख रहे हो इसको बोलते हैं transport lock इसको गुमा के आगर आप इसे कस दोगे तो उपकरन उपर उठा हुआ वही का वही रह जाएगा lever भी operate करोगे hydraulic तो उपकरन नीचे नहीं गिरेगा हाँ मगर इसमें याद रखे transport lock में खेत में जाने के बाद इसको खोल दो ताकि आपका hydraulic काम करना चालू कर दे इस tractor के अंदर 3 lever वला hydraulic दिया गया है जो fender की तरफ वला काला lever है इसको बोलते हैं position lever, secondary implement उपकरन जैसे rotor waiter, leveler या seat drill चलाने में मददकार रहेगा और ये जो केसरी रंग का जो lever है इसको बोलते हैं draft lever इसके अंदर ADDC sensing मिलेगा इसमें उपकरन जैसे ambi plow, subsoiler जो घहराई में जाके काम करने का उपकरन है और जिसको sensing की जरूरत है उनके लिए ये मददकार रहेगा और जो तीसरा lever है जो पीछे की तरफ इसको बोलते हैं auxiliary lever या pull wall lever इसमें आप hydraulic pressure से चलने वाले कोई भी उपकरन है वो सारे ही चला सकते हो सुरक्षा को देखते हुए इसके अंदर special independent parking brake दिया है कारों जैसा इस tractor के अंदर solar speed gearbox है आगे जाने के लिए 8 gear पीछे जाने के लिए 8 gear कैसे आईए दिखाते हैं ये main gear lever है इसके अंदर 1, 2, 3 और 4 और बीच में neutral आपको मिलेगा और इसके अंदर आप देखोगे जो range selection lever है आगे की तरफ करोगे तो आपको गती कम हो जाएगा टॉर्क बढ़ जाएगा पीछे की तरफ करोगे तो speed बढ़ जाएगा साथ में जैसे कि मैंने बोला ये 8 gear हो गए उसी प्रकार से हमने एक special synchro shuttle lever दिया है आगे की तरफ करोगे तो आटो गेर आगे जाएगे और पीछे की तरफ करोगे तो आटो गेर पीछे जाएगे इसका मतलब जिस गती से आगे जाएगा लगबग उसी गती से पीछे भी ज प्रदान होता है तो ट्रेक्टर को प्रदान करता है ज्यादा खीचाई की शक्ति उसी प्रकार से पीछे हमने बड़े टायर चवदानों 28 दिये हैं इसका फाइदा पडलिंग या धान की खेती में ज्यादा है इसमें हमने डबल एक्टिंग क्यू आर सी कपलर दिया है जैस कि बड़ा सा बड़ा काम आप कर सको बड़ा उपकरन या हैवी लोडेट ट्रॉली भी आसानी से चले ज्यादा जटके जहलने के क्षमता इस ट्रेक्टर में ज्यादा है साथ में सुरक्षा को देखते हुए इसमें तेल में डूबी ब्रेक वाई भी ब्रेक्स हमने दिये अगर टॉपलिंग को आपने नीचे लगाया तो ये सॉफ्ट सॉयल के लिए हो गया उपर लगाया तो ये हाड सॉयल के लिए हो गया और इसमें सबसे उपर भी एक दिया गया है यह है ट्रांस्पोर्ट के लिए जब भी आप भारी बरकुम उपकरन खहीं खेट से गर ले जा रहे हो तो ऊपर लगा दो ताकि सेंसर आपका लंबे समय तक सुरक्षित रहे इसमें हमने पूरा ही फ्लाइट बैकेंड दिया है तो हुक के साथ बड़ी ट्रॉली माध्यम ट्रॉली छोटी ट्रॉली जरुत अनुसार आप इसको एड़्जेस्ट कर सकते हो साथ में तेरे एक्सल आप देख सकते हो रोबोस्ट है और चोकोर दिया है ताकि मजबूती बनी रहे हेवी लोड का काम आसान से कर सकें कहते ही नहीं लिख्ये भी हम देते हैं पूरे पांच साल की वारंटी